So hey guys, seventy third day है आज, serialize and deserialize binary search tree. तो इस क्वेश्चन पे चलते हैं। और इससे पहले तो मैं एक बात बता दूं कि serialize and deserialize binary tree नाम से भी एक क्वेश्चन है leetcode पे, उसको ट्राई करोगे तो ये तो ऑटोमेटिकली हो जाएगा। मतलब binary search tree is a type of binary tree जिसमें स्पेसिफिक प्रॉपर्टी होती है कि, कि लेफ़्ट साइड पे हमेशा छोटे रहेंगे नंबर्स और राइट साइड पे हमेशा बड़े रहेंगे, है ना। तो इसके लिए अलग से एल्गोरिदम लगाएंगे। तो उससे पहले तो मैं बता दूं कि अगर तुम उसको करते हो बाइनरी ट्री वाले क्वेश्चन को तो ज़्यादा क्लियर होगा, समझ में आएगा। और ये Serialize Deserialize मतलब क्या होता है कि यहाँ पे आपको पहले बाइनरी ट्री को यहाँ पे लिखा है ना कि you need to ensure that a binary search tree can be serialize to a string. तो पहले एक बाइनरी सर्च ट्री को तुम्हें स्ट्रिंग बनाना है, उसके बाद उसको Deserialize करना है ओरिजिनल ट्री स्ट्रक्चर में। सो, एक बार इसको पहले नोटबुक पे समझ लेते हैं कि क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है और उसके बाद कोड पे आते हैं। तो let's go. So seventy third problem है ये और हमारी ऑलमोस्ट होने ही वाली है blind seventy five. Serialized and deserialize B S T, ठीक है। इस क्वेश्चन और सिर्फ बी टी एक होता है, दैट इज़ बाइनरी ट्री, इसमें अंतर है, ठीक है। क्या अंतर है वो तुम समझना, और अगर तुमने Serialize Deserialize binary tree नहीं करा है उसको भी समझ लेना एक बार, ठीक है, ज़्यादा हेल्प होगी, ठीक है। तो उसमें अगर बाइनरी ट्री का कर दिया तो सॉर्टेड तो तुम्हें आराम से समझ में आ जाएगा, ठीक है। लेट से कि हम एक बाइनरी सर्च ट्री लेते हैं फाइव थ्री सेवन वन फोर, ठीक है। तो हम इसको किस तरह से बनाएंगे, फाइव ऊपर, उसके बाद थ्री एंड सेवन, जिस तरह से बनाया करते हैं ना, मतलब जर्नलाइज वे में, और इसका वन फोर, बाकी नल है, है ना। तो अब तरीके होते हैं अलग अलग कि हम प्री ऑर्डर करें, पोस्ट ऑर्डर करें, है ना। तो हमारे यहाँ पे काम चलने वाले प्री ऑर्डर से, और उसे भी हो सकता है फिर बैकवर्ड जाना पड़ेगा। हम प्री ऑर्डर टेक्निक लगाते हैं। हम फर्स्ट ऑफ ऑल नोड को देखते हैं, रूट को देखते हैं फाइव, उसके बाद लेफ़्ट पे आते हैं, फिर उसके बाद लेफ़्ट पे आते हैं, फिर चेक करते हैं लेफ़्ट है क्या नहीं है, इसका मतलब राइट पे आओ, आ गया लेफ़्ट है क्या, लेफ़्ट तो हो गए सारे, राइट पे आओ। तो ये बनता है हमारा, है ना। तो अंतर तो है भाई, ये हमारी ट्री थी और ये हमारा प्री ऑर्डर वर्जन है इसका। तो इसका अगर हमें बनाना है अल्टीमेटली, हमने इसको Serialize तो कर दिया है, अब Deserialize करते हैं, इसका बनाएंगे कैसे हम, यही तो समझना है कि टेक्निक क्या होती है कि ये हमारा नोड है, तो हमारा नोड क्या है, रूट, ठीक है। यहाँ पे भी रूट है, ये पहला वाला रूट होता है, तो रूट ले लिया। उसके बाद थ्री क्या है, लेफ्ट आएगा, है ना। मतलब बाइनरी सर्च ट्री में क्या होता है कि लेफ्ट साइड में छोटे छोटे रहते हैं, राइट साइड में क्या होता है, बड़े बड़े हो जाते हैं, है ना। ये चीज़ मैं काफ़ी बार बता चुका हूँ। तो पाँच से छोटा है तीन, हाँ तो लगा दिया लेफ्ट में, तीन से छोटा एक, यानी फिर से लेफ्ट में लगाओ। बात समझ में आई?
छोटा है तो ठीक है, तो ये दोनों तो गए, ये भी हो गया, ये भी हो गया, चार पे चार तो बड़ा निकला है ना, तो यहाँ लगाएंगे, ठीक है। उसके बाद सात तो यहाँ लगाएंगे, यहाँ तो चलो तुक्का सेट हो गया, मतलब कुछ केसेस होते हैं जो पास हो जाते हैं ना, वैसा केस था ये। कैसे अभी बताता हूँ। मान लो अगर ऐसा केस हो कि यहाँ दस हो और सात पाँच एक हो, अब मान लो आठ हो, हमें आठ डालना है, तो तुम बोलोगे कि चलो यहाँ लगा देते हैं, नहीं जी यहाँ नहीं लगाना, यही तो केस है। कैसे हो सकता है ये बाइनरी सर्च ट्री, है ना। आठ तो हमारा बड़ा है सात से, है ना, तो राइट साइड पे तो छोटे ही नंबर आते हैं, है ना, तो राइट साइड सॉरी <laughs> कह रहा हूँ राइट साइड में बड़े ही नंबर आते हैं, लेफ्ट साइड पे छोटे आते हैं, तो पाँच से बड़ा तो है आठ, मगर यहाँ पे सारे के सारे छोटे होने चाहिए थे, सात से तो बड़ा निकल गया आठ, है ना, तो दिक्कत हो गई, बाइनरी सर्च ट्री तो रहा नहीं। तो इसलिए हम क्या करते हैं, दो वैल्यूज़ चेक करते हैं, एक लोअर बनाते हैं, एक अपर बनाते हैं, ठीक है। फिर चेक करते हैं क्या जो हमारा एट है वो पाँच, क्या वो लोअर वैल्यू और अपर वैल्यू के बीच में है, तो ऐसा तो नहीं है भाई, कहाँ है देखो, सात और एक के बीच में आठ आता है क्या, नहीं आता है, आठ तो सात से भी बड़ा है, इसका मतलब ये तो अपर नहीं रह गया, हमें हमें पेरेंट चेक करना था, है ना, तो अब हमारा अपर ये हो जाएगा और लोअर हो जाएगा फाइव, ठीक है। अब चेक करेंगे क्या हमारा पाँच और दस के बीच में आठ आता है, तो हाँ भाई ये चीज़ करेक्ट है, इसलिए हमारा आठ यहाँ आएगा, ठीक है। बात समझ में आई। तो इस केस को हमें देखना है और फिर हम करते हैं कोड इसका बाइनरी सर्च ट्री। चलो वैसे ओ ऑफ एन लगता है, है ना, दोनों टाइम में, अगर पॉप करेंगे तो फिर ओ ऑफ एन अलग से लग जाएगा, मगर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी serialize और Deserialize दोनों की ही ओ ऑफ एन है। So basically this is the code और ऑलमोस्ट सब कुछ कर दिया है, समेशन वगैरह भी देख लेना, ठीक है, सबमिट भी हो रहा है, सक्सेस आ रहा है। करा क्या असल में इसमें हमने, Serialize करना आसान है। एक तुम्हें बाइनरी सर्च ट्री दे रखा है, उसको एक स्ट्रिंग फॉर्म में मैंने एक आंसर नाम का, देखो सेल्फ डॉट आंसर में एक एम्प्टी लिस्ट ले ली और डी एफ एस हमने एक फंक्शन बनाया नोड के अंदर। अगर हमारे पास नोड खाली है यानी कोई नोड नहीं है तो रिटर्न कर दो, कुछ नहीं, और अगर है कुछ ना कुछ तो उसको अपेंड कर दो स्ट्रिंग फॉर्म में, ठीक है, नोड की वैल्यू को अपेंड कर दो किसमें, आंसर की लिस्ट में। और ऐसा कब तक करना है, मतलब लेफ्ट साइड से भी करना है, राइट साइड से भी करना है। और डी एफ एस रूट जो है वो ये करने से हमारा कॉल हो जाएगा ये वाला फंक्शन रूट वैल्यू के साथ, नोड पहली नोड होगी हमारी रूट वैल्यू, और जो भी अपेंड होता जाएगा लिस्ट में उसको ज्वाइन कर देंगे कॉमा के साथ। तो ये हो गया हमारा Serialize स्ट्रिंग फॉर्म में, इतना क्लियर है, ये आसान था। Deserialize करने के लिए थोड़ा दिमाग चाहिए, मतलब थोड़ा ट्रिकी पार्ट है।
अगर देखो यहाँ पे मैंने लिखा है if not data return none, क्योंकि क्या हो रहा था कि जब मैं इसको रन कर रहा था तो एक केस ऐसा अड़ रहा था, ये एग्जाम्पल टू वाला, जिसमें एम्प्टी लिस्ट है। तो एम्प्टी को इंटीजर बनाने का कोई फ़ायदा है क्या? कुछ है ही नहीं इसमें। तो इसलिए अगर नहीं है ना तो रिटर्न नन कर दो, वरना अगर है तो फिर उसका इंटीजर बना दो उस डेटा का। तो for D in data dot split, हमने कॉमा से स्प्लिट करा क्योंकि कॉमा से ही ज्वाइन किया था, तो स्प्लिट करके डेटा निकाला और आंसर को लिस्ट फॉर्म में इंटीजर कर दिया, ठीक है। अब ये वाला पार्ट देखना इजी है, समझ में आ जाएगा। तो डिफाइन कर दिया हमने डी एफ एस, इसके अंदर आंसर नाम की लिस्ट है हमारी, और लोअर वैल्यू और अपर वैल्यू जैसा कि तुम्हें समझाया था, है ना। तो हम क्या करेंगे, इसको कॉल करते वक्त हम क्या मान लेंगे, लोअर वैल्यू को माइनस इनफाइनाइट मान लेंगे और अपर वैल्यू को प्लस इनफाइनाइट, जो कि ऑलवेज ट्रू रहेगा क्योंकि हमारा आंसर लोअर और अपर के बीच में ही आएगा ना। फिर आगे जाके अपडेट कर देंगे, वो अलग बात है। तो अगर हमारा आंसर, हमारी लिस्ट एम्प्टी है तो रिटर्न नन कर दो, अगर हमारा आंसर इन दोनों के बीच में नहीं है तब भी रिटर्न नन कर दो, डेफिनेटली आएगा इनके बीच में, ठीक है। कोई भी नंबर बोलो वो माइनस इन्फिनिटी और प्लस इन्फिनिटी के बीच में रहता है इनिशियली, है ना। उसके बाद चेंजेस कैसे होते हैं, हमने एक नोड निकालने के लिए आंसर में से पॉप कर दिया पहला वाला, ठीक है। तो हमारा ओ ऑफ एन ये लगता है, इसको बेटर वे में भी कर सकते हैं हम, है ना। Root equal to tree node, tree node क्या था, ये जो ऊपर ट्री नोड बना रखा है क्लास, है ना, ये असल में बाइनरी सर्च ट्री बनाने जा रहे हैं हम, Deserialize कर रहे हैं। तो, तो इनिशियली क्या हो गया, जो हमारा रूट आएगा वो ट्री नोड ज़ीरो, क्योंकि हमारा ज़ीरो पे पोजीशन पे क्या होगा, वो हमारा रूट ही तो होगा, तो ट्री नोड का नोड आ गया, है ना। अब लेफ़्ट के लिए हमें ये करना है और राइट के लिए चलाना है। तो लेफ़्ट में जनरली सारी वैल्यूज़ क्या होती हैं, छोटी होती हैं, तो हमने लोअर बाउंड तो वही रखा, अपर बाउंड को रूट की वैल्यू ही रख दी, जो भी वैल्यू थी, है ना। चेंज होता रहेगा डेफिनेटली लेफ़्ट में जैसे जैसे आगे जाएंगे। और राइट के लिए हमने डी एफ एस को चलाया, लिस्ट को वही रहने दिया, अपर बाउंड हमने रूट की वैल्यू रख दी, सॉरी लोअर बाउंड हमने रूट की वैल्यू रख दी, अपर बाउंड को अपर बाउंड ही रहने दिया, ठीक है। क्योंकि हम, हम चाहते हैं कि आंसर जो है वो बड़ा आए, राइट साइड में बड़ा आंसर आए, तो अपर तो हमारा मैक्सिमम था इनिशियली देखो तो, है ना, तो यानी लोअर को चेंज करना पड़ेगा। तो ये टेक्निक थी बस छोटी सी, और इन हम रिटर्न कर देंगे रूट को तो हमारा बाइनरी सर्च ट्री आउटपुट आ जाएगा, ठीक है। तो यही था छोटा सा कोड, समझने वाला पार्ट ये वाला था, और बेटर कर सकते हैं इसको। बस आज के लिए इतना ही। मैं डिस्क्रिप्शन में तुम्हें लिंक भी दे दूंगा इसके सॉल्यूशन के, बाकी तुम बाइनरी ट्री वाला भी चेक कर लेना, ठीक है। चलो।